Good afternoon to all of you. तो आज के सेशन में हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी series related to principles of accounting for ESI deputy director exam. तो हम कर रहे थे एमसीक्यूज accounting से रिलेटेड और हमने अब तक इंट्रोडक्शन कवर कर लिया था, basic accounting terms कवर कर ली थी, फिर उसके बाद accounting प्रिंसिपल्स कवर कर लिए थे। सिमिलरली आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे accounting स्टैंडर्ड्स। Accounting स्टैंडर्ड्स के एमसीक्यू हम आज सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जो accounting स्टैंडर्ड्स हैं हमारे, देखो इसमें हमें डिटेल्स में जाने की कोई जरूरत नहीं, बिल्कुल बेसिक बेसिक एमसीक्यूज जो होते हैं हमारे उनको हमें रिमेंबर रखना है, उन्हीं को डिस्कस करना है, ठीक है। जो मेजर फोकस रहेगा वो हमारा इन बेसिक टर्म्स और accounting प्रिंसिपल्स पे रहेगा, जिससे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। हाँ, लेकिन क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, तो accounting स्टैंडर्ड का भी बिल्कुल बेसिक हमें पता होना चाहिए। करें स्टार्ट। तो अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आई हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, और आप हमें Telegram Channel पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप ESI directive director exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो जल्दी से Anujjindal.in पे जाइए, Anuj Jindal पे जाके ESI पे क्लिक कर लीजिए और कोर्स में इन्वॉल्व कर लीजिए। वहां पे आपको डिटेल्ड वीडियो पूरी कोर्सेज की अवेलेबल हो जाएगी। चलें आज के क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे हम accounting स्टैंडर्ड से रिलेटेड। क्या बात करी मैंने कि बिल्कुल बेसिक करना, हमें हाई लेवल पे डीप में जाने की जरूरत नहीं है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, which accounting standard is applicable for, off नहीं आएगा यहाँ पे, फॉर डेप्रिसिएशन accounting. कौन सा accounting स्टैंडर्ड हमारा डेप्रिसिएशन accounting पे एप्लीकेबल होता है? तो पहला क्वेश्चन। तो हमें accounting स्टैंडर्ड्स दिए हैं और हमें accounting स्टैंडर्ड के नंबर्स याद रखने हैं। तो पहला accounting स्टैंडर्ड कौन सा है? accounting स्टैंडर्ड नंबर 6, जो कि हमारा डेप्रिसिएशन के लिए होता है। फिर है हमारा accounting स्टैंडर्ड नंबर 2, जो कि हमारा वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री के लिए होता है, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री। फिर है हमारा accounting स्टैंडर्ड नंबर 10, जो कि हमारा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के लिए होता है। लास्ट है हमारा accounting स्टैंडर्ड नंबर टेन, अ, थ्री, जो कि हमारा कैश फ्लो स्टेटमेंट के लिए होता है। ये हमारे चार accounting स्टैंडर्ड्स दे रखे हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number A, accounting standard number 6, है ना। आप लोग भी ये सोच रहे होगे, लेकिन आपको बता दूं कि ये आंसर गलत है। इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा option number 10, accounting standard number 10।
तो जो हमारा डेप्रीसिएशन accounting है वो अब मेंशन है accounting stand number, accounting standard number 10 में, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में। पहले क्या होता था, हमारा accounting स्टैंडर्ड नंबर 6 होता था डेप्रीसिएशन वाला, लेकिन उसे विड्रॉ कर लिया गया है और अब हमारा accounting स्टैंडर्ड नंबर 6 एग्जिस्ट नहीं करता। तो जो हमारा डेप्रीसिएशन है उसको मर्ज कर दिया गया किसमें, accounting स्टैंडर्ड नंबर 10 में है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में। तो याद रखना accounting स्टैंडर्ड नंबर 6 पे टिक नहीं मारना। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number C, accounting standard number 10 which is property plant and equipment. समझ आ गया? बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे हम आज। तो सेकंड क्वेश्चन क्या हमारा, ASB stands for, ASB की फुल फॉर्म क्या है? तो accounting standard board, accounting standard bulletin, accounting selection bulletin, accounting standard branch. तो ASB की फुल फॉर्म क्या है? तो सबसे पहले बात कर लें ASB होता क्या है। ASB है हमारा accounting standard board. आई से ICAI, institute of chartered account of India ने हमारे इंडियन accounting स्टैंडर्ड्स को देखने के लिए जो बोर्ड बनाया था उसे हम कहते हैं ASB, accounting standard board. और कब फॉर्म हुआ था? ये फॉर्म हुआ था 21 अप्रैल 1977 में। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, accounting standard board. तो फुल फॉर्म्स आपसे पूछी जा सकती हैं, उनको आपको रिमेंबर रखना है। चले, ASB का काम क्या होता है? accounting स्टैंडर्ड्स फ्रेम करना इंडिया के लिए। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, all of the following are the limitation of accounting standards except. हमें बताना है कि इनमें से कौन सी लिमिटेशन नहीं है accounting स्टैंडर्ड की। क्या बताना है, कौन सी नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। All of the following are the limitation of accounting standard except, इसका मतलब हो गया कि हमें बताना है कि which of the four is not the limitation of the accounting standards. तो पहला पॉइंट क्या दिया हुआ है, ब्रिंग्स इनफ्लेक्सिबिलिटी, मतलब जो हमारा accounting स्टैंडर्ड है उसके कारण इनफ्लेक्सिबिलिटी आती है, फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है, रिजिडिटी रहती है। नेक्स्ट क्या है, टाइम कंज्यूमिंग, कि accounting स्टैंडर्ड को फॉलो करने में टाइम लगता है। सी क्या है, difficulty, difficulty between choosing alternatives. Last क्या है, not brings uniformity. तो कौन सा आंसर आपके अकॉर्डिंग सही है, ए, बी, सी और डी? जल्दी से बताओ। देखो एक बार इनको डिस्कस कर लेते हैं। ए का मतलब क्या, इनफ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है कि भाई जो accounting स्टैंडर्ड में गिवन है हमें वो ही ऑप्ट करना पड़ेगा, उसी वे में वर्क करना पड़ेगा। टाइम कंज्यूमिंग कैसे है कि भाई accounting स्टैंडर्ड्स को फॉलो करने के लिए टाइम लगता है, उसके अकॉर्डिंग रिकॉर्ड करने में टाइम लगता है। फिर है Difficulty between choosing alternatives. जैसे अब जो हमारा accounting स्टैंडर्ड है, जैसे हम डेप्रिसिएशन की बात कर लें या किसी और की बात कर लें, तो कुछ जो ऑल्टरनेटिव्स दे रखे होते हैं उसमें कि भाई तुम या तो ये चीज़ कर लो या तो ये चीज़ कर लो, तो वो जो डिसाइड करना होता है उसमें टाइम वेस्ट होता है। फिर लास्ट दे रखा है नॉट ब्रिंग्स यूनिफॉर्मिटी, कि accounting स्टैंडर्ड से यूनिफॉर्मिटी नहीं आती। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। क्यों? जो यूनिफॉर्मिटी है हमारी, ये तो accounting स्टैंडर्ड का एडवांटेज है। देखो हमारा जो रीजन था accounting स्टैंडर्ड्स लाने का, या यूनिवर्स पूरे वर्ल्ड में accounting स्टैंडर्ड्स फॉर्म ही क्यों करे गए थे कि हर एक के अकाउंटिंग्स में, accounting इंफॉर्मेशन में, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में सिमिलैरिटी दिखे ताकि हम उन्हें कंपेयर कर सकें। तो जो सबसे मेजर एडवांटेज है हमारा वो यही है कि हर एक की बुक यूनिफॉर्म होती है, सेम होती है। तो ये हमारा एक एडवांटेज है, ना कि लिमिटेशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, not brings uniformity. ठीक है, ऐसे ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आने के चांसेस हैं हमारे accounting स्टैंडर्ड से रिलेटेड। चलें आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the global recognized set of set for standards for the preparation of financial statements by business entity used in multiple country is termed as. The global recognized set of standards को क्या कहा जाता है जो मल्टीपल कंट्रीज में यूज होती हैं? IFRS, ICI, ASB, IES। तो ASB तो हमने अभी पढ़ा, accounting स्टैंडर्ड बोर्ड। तो ये तो मैंने अभी बताया कि भाई ये सिर्फ किसके लिए होता है, इंडिया के लिए रूल्स बनाता है, है ना। आई आई ए एस तो बिल्कुल कोई लेन देन नहीं है हमारे टॉपिक से। आई सी आई क्या है, institute of chartered account of India, ये भी सिर्फ इंडिया के लिए हो गया, institute of chartered accountant of India. और लास्ट बचता है हमारे पास I F R S। I F R S क्या होता है? International financial reporting standards, international report financial reporting standards. तो हम क्या कहते हैं जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स होते हैं, मतलब जो कंपनीज जो ग्लोब में मल्टीपल नेशंस में वर्क करती है वो I F R S follow करती है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? I F R S. ठीक है, तो हम अगली बार देखो आज तो जल्दी सेशन रहेगा, छोटा सेशन रहेगा क्योंकि इजी इजी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। और याद रखना हम हर थर्सडे को मिलते हैं कितने बजे? दो बजे अकाउंट्स के एमसीक्यू डिस्कस करने के लिए। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per accounting standard number two inventory should be valued at cost of inventory, NRV, lower of cost and NRV, higher of cost and NRV. तो accounting स्टैंडर्ड नंबर टू के अकॉर्डिंग इन्वेंट्रीज किस पे वैल्यू करी जाती हैं? बहुत बारी क्वेश्चन रिपीट हुए कई सारे एग्जाम्स में। क्या इसका कॉस्ट पे करी जाती है, एनआरवी पे करी जाती है। एनआरवी भी क्या होता है, मतलब नेट रियलाइजेबल वैल्यू।
Net realisable value, lower of cost and NRV, higher of cost and NRV. तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, lower of cost and NRV. Accounting standard number 2 में हमारा जो इन्वेंट्री से रिलेटेड है उसमें गिवन है कि जो हमारी बुक्स में इन्वेंट्रीज रिकॉर्ड होंगी वो किस पे होंगी, lower of cost and NRV. ठीक है, आज के हमने ये 5 क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल accounting स्टैंडर्ड रिलेटेड से करे थे। नेक्स्ट सेशन में हम नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चंस उठाएंगे, नेक्स्ट टॉपिक उठाएंगे और उससे रिलेटेड एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। और हाँ, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स पे। क्या क्वेश्चन है? Which of the following accounting standards are for the effect of change in the foreign exchange rate? कौन सा हमारा accounting स्टैंडर्ड किसके लिए होता है effect of change in foreign exchange rate? Indian A S 2, Indian A S 16, Indian A S 21, non, none of the above. इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे देना है। अब कई बच्चों के क्वेश्चन में माइंड में आ रहा था, आ रहा होगा कि ए एस के आगे इंड क्यों लिखा है, आई एन डी क्यों लिखा है। तो इसका मतलब होता है इंडियन accounting स्टैंडर्ड्स। क्या होता है? Indian accounting standards. ध्यान से सुनना मेरी बात। पहले अ-, अ-, इंडिया में क्या होता था, accounting स्टैंडर्ड्स होते थे। accounting स्टैंडर्ड्स क्या थे, जो हमारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स से उससे मैच नहीं करते, मैच नहीं करते थे। तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मैच करते हुए नए स्टैंडर्ड्स बनाए गए, उन्हें हम क्या कहते हैं, इंडियन accounting स्टैंडर्ड्स या इंड ए एस। तो ये बात बेसिक हमें याद रखनी है, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से रिलेटेड हैं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मैच करते हैं, उन्हें हम कहते हैं इंड ए एस, और जो हमारे ओल्ड वाले हैं वो होते हैं ए एस। ठीक है, तो आपको बताना है कौन सा हमारा accounting स्टैंडर्ड इफ रिलेट करता है effect of change in foreign exchange rate से रिलेटेड। कमेंट बॉक्स पे आंसर देना है। That's all for today. Bye bye, take care, see you soon.